दोस्तों, अगर आप एक आध्यात्मिक व्यक्ति हैं तो आपके मन में भी यह प्रश्न कभी न कभी अवश्य आया होगा कि क्या हर व्यक्ति ईश्वर तक पहुंच सकता है? क्या हर व्यक्ति ईश्वर को प्राप्त कर सकता है? क्या कभी ऐसा दिन आएगा जब उत्कृष्ट आत्माएं ही नहीं बल्कि निकृष्ट से निकृष्ट आत्माएं भी ईश्वर तक पहुंच सकेंगी? दोस्तों, इसी प्रश्न का उत्तर आज हम जानेंगे swami vivekanand से, उन्हीं के शब्दों में। नमस्कार, मैं हूं vivekanand vimal और vimal vani पर भरोसा करने के लिए धन्यवाद। दोस्तों, स्वामी जी कहते हैं, इस संसार के प्रत्येक प्राणी या जीव में यह क्षमता है कि वह खुद को ऊंचा उठा सके। यहाँ तक कि एक छोटा सा कीट एक दिन अपनी इंद्रियों को ऊंचा उठा लेगा और ईश्वर तक पहुंचेगा। कोई जीवन असफल नहीं होगा। इस ब्रह्मांड में असफलता जैसी कोई चीज नहीं है। सैकड़ों बार मनुष्य खुद को नुकसान पहुंचाएगा, निराश होगा, सैकड़ों बार वह लड़खड़ाकर गिरेगा, लेकिन अंततः वह समझ जाएगा कि वही ईश्वर है। हम सभी जानते हैं कि सीधी रेखा में कभी कोई वृद्धि नहीं होती, क्योंकि वह अंतहीन होती है। लेकिन प्रत्येक आत्मा घूमती है जैसे कि कोई वृत्त हो। यह घुमाव अवश्य ही पूर्ण होगा। कोई भी आत्मा नीचे नहीं जाएगी, लेकिन ऐसा समय आएगा जब प्रत्येक आत्मा को ऊपर की ओर उठना होगा। कोई पीछे नहीं छूटेगा। हम सभी एक स्थान से प्रोजेक्टेड यानी प्रक्षेपित हैं और वह है ईश्वर। सबसे उच्चतम और साथ ही साथ न्यूनतम प्राणी भी अंततः सभी जीवों के परम पिता के पास आ जाएंगे, जहां से प्रत्येक जीव प्रक्षेपित है, जिसमें वे रहते हैं और जिसमें सभी वापस लौट जाएंगे। वास्तव में वही ईश्वर है। swami vivekanand. दोस्तों, स्वामी जी का कहने का अर्थ है कि यहाँ प्रत्येक प्राणी, चाहे वह कोई छोटा जीव हो, कोई पशु हो, कोई पक्षी हो, सभी एक न एक दिन प्रगति करते हुए, जीवन के संघर्षों से गुजरते हुए, अनेक जन्मों की बेड़ियों को पार करते हुए अंततः हम सभी ईश्वर को प्राप्त करेंगे ही। इस संसार में कोई भी ऐसा जीव नहीं है जो ईश्वर को प्राप्त न कर सके। हाँ, हमारी नज़र में वह थोड़ी देर हो सकती है, लेकिन हम किसी न किसी दिन वहाँ अवश्य पहुँचेंगे। हमारे जीवन का लक्ष्य ईश्वर ही है। उम्मीद है दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। बहुत बहुत धन्यवाद।